श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, जो भगवान के भक्त होते हैं, भगवान उनके साथ तरह तरह की लीलाएं करते हैं, जिसको जानकर मन भाव से भर जाता है। आज जो कथा सुनाने जा रहा हूँ, उसे सुनकर आपका भी भाव दृढ़ हो जाएगा। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। अगर आप ऐसे ही भक्तिपूर्वक कथाएं लगातार सुनना चाहते हैं तो Achyut Prabhat यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दीजिएगा, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें। मथुरा के एक गांव में एक लड़की रहती थी। उसका बाल विवाह हो गया था। विवाह के कुछ समय के बाद एक बीमारी के चलते उसके पति का देहांत हो गया और वह विधवा हो गई। पति के जाने के बाद उसका जीवन तो जैसे एकदम नीरस हो गया था। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि पहाड़ जैसी जिंदगी कैसे कटेगी। एक दिन की बात है, वह अपनी सास के साथ गांव के एक कृष्ण मंदिर में गई। मनमोहक लीलाधर की मूरत को देखकर वह तो बावली हो गई। उसका वहां से हटने का मन ही नहीं कर रहा था। अब उसने अपना नियम बना लिया कि रोज भगवान के दर्शन करने मंदिर आया करेगी। उसके घर वालों ने भी सोचा कि इस तरह भगवान में उसका मन लगा रहेगा और उसका समय भी कट जाएगा। वह रोज सुबह नहा धो के भगवान के मंदिर में आ जाया करे और घंटों भगवान के विग्रह को देखा करे। धीरे धीरे समय का पहिया घूमता गया, वह बड़ी हो गई, किंतु उसका क्रम नहीं टूटा। वह भगवान को ही अपना सब कुछ मानती थी। उनके लिए सुंदर सुंदर वस्त्र बनाकर पहनाती थी, उनके लिए फूलों का श्रृंगार किया करती थी। पुजारी भी उसको बहुत मानता था, क्योंकि उसे भगवान के प्रति जो उसके भाव थे उसको वो समझता था। वह उसे भक्तन कहकर संबोधित करने लगा। तो धीरे धीरे गांव के सभी लोग उसे भक्तन कहने लगे। जब वह अस्सी वर्ष की हुई तो एक दिन की बात है कि भक्तन को तेज बुखार आ गया। घर पर कोई नहीं था। उसका शरीर टूट रहा था। वह खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। सुबह का समय हुआ तो उसे याद आया कि उसे अपने श्याम सुंदर के दर्शन करने जाना है, किंतु वह तो खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। वह अपने कान्हा को याद कर रोने लगी, उनसे विनती करने लगी, प्रार्थना करने लगी, हे कान्हा, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो ना, मैं तुम्हारे पास आने में असमर्थ हूँ। मैं फूलों से तुम्हारा श्रृंगार कैसे पर पाऊँ कर पाऊँगी? मेरा तो नियम भी टूट गया, मुझे माफ़ कर दो। उधर पुजारी को भी आश्चर्य हो रहा था कि भक्तन क्यों नहीं आई, भगवान का श्रृंगार कैसे होगा। इसी तरह दो दिन बीत गए। भक्तन की तबीयत और ज़्यादा खराब हो गई। उसकी आंखें तक नहीं खुल पा रही थी। बस कान्हा को याद कर आंसू बहाए जा रही थी। अचानक अचानक घर का दरवाज़ा खुला। एक बालक सुंदर सा अंदर आया। उसने पूछा कि माँ जी, आपको क्या हुआ?
भक्तन ने पूछा, पहले तुम बताओ तुम कौन हो? तो उसने कहा, मैं पुजारी का पोता हूँ। उन्होंने आपके पास भेजा है कि पता करके आओ कि भक्तन को क्या हुआ जो वो नहीं आ रही, भगवान का श्रृंगार भी नहीं हो पा रहा। भक्तन ने बता दिया कि तबीयत ठीक नहीं है। बालक ने बालक ने सर पर हाथ रखा तो बोला, माँ जी आपको तो तेज ज्वर है, अच्छा मैं आपकी सेवा करके आपको ठीक कर दूंगा। उसके बाद उस बालक ने भक्तन को कुछ जड़ी बूटी पीस कर दी। भक्तन ने उसको खा लिया, जिससे उसके शरीर में कुछ चेतनता आ गई। वह बालक सुबह से शाम तक उनकी सेवा करता, उनको भोजन ला कर देता। भोजन में जो स्वाद था वो बयां नहीं कर सकती थी। तो भक्तन ने पूछ ही लिया, तुम खाना कहाँ से लाते हो? तो उसने कहा, घर में माँ ने बनाकर भिजवाया है। और वो पैर दबाता, कुएं से पानी भर के लाता। सात दिनों तक सेवा करने से भक्तन पूरी तरह से ठीक हो गई। बालक फिर अपने घर चला गया। अगले दिन भक्तन पुनः फूलों का श्रृंगार बनाकर मंदिर आई और भगवान को सजा दिया। पुजारी जी आए तो उन्होंने पूछा कि क्या हुआ भक्तन, तुम इतने दिन से क्यों नहीं आ रही थी? तुम्हारे बिना भगवान का श्रृंगार अच्छे से नहीं हो पा रहा था। भक्तन बोली कि क्यों मजाक कर रहे हो पुजारी जी, जैसे तुमको तो कुछ पता ही नहीं। पुजारी ने पूछा, मुझे क्या नहीं पता? भक्तन ने कहा, मुझे तेज ज्वर था, तुम्हारा पोता तो सात दिनों से मेरी सेवा कर रहा था, तुम्हारे घर से तो रोज खाना आ रहा था और तुम कहते कि तुम्हें कुछ पता नहीं। पुजारी ने कहा, मेरा तो कोई पोता ही नहीं, मेरी तो एक पोती है। भक्तन को आश्चर्य हुआ, तो फिर वो बालक कौन था जो मेरी सेवा कर रहा था, भोजन करा रहा था, मेरी पैर दबाता? वह कान्हा की तरफ देखने लगी। वह समझ गई कि वह बालक कोई और नहीं, मेरा सांवरा था। वह भगवान के श्री विग्रह के सामने खड़े होकर रोने लगी, कहने लगी, प्रभु आप मेरी सेवा कर रहे थे, मैं अभागी आपको पहचान नहीं पाई, मुझ पापिन को क्षमा कर दो, मेरे कारण आपको कष्ट उठाना पड़ा। वह दिन भर मंदिर में पड़ी रही और रोती रही। शाम को अपने घर आ गई। रोते रोते उसकी आंखें कब लग गई उसको पता ही नहीं चला। भगवान उसके स्वप्न में आए और बोले, तुमने पूरा जीवन मुझे समर्पित कर दिया, तुमने भाव से मेरी सेवा की, मुझे तुम्हारे श्रृंगार की आदत पड़ गई थी, इसलिए जब तुम नहीं आई तो मैं आ गया। तुम मेरी सेवा करती हो तो मैंने कुछ दिन तुम्हारी सेवा कर दी तो क्या हुआ? तुम कुछ दिन और यहाँ रहोगी, उसके बाद मैं तुमको अपने पास बुला लूँगा। सुबह वह पुजारी के पास गई, उसने सब हाल बता दिया। पुजारी ने कहा, तुम धन्य हो जो भगवान ने तुमको तुम्हारी सेवा की, तुमको दर्शन दिए, तुम धन्य हो। करीब चार माह के बाद भक्त ने पुजारी को बुलाया और बताया, अब मैं जा रही हूँ, मेरे श्याम सुंदर की सेवा करना, अगर भक्तन से कोई गलती हो गई हो तो उसको क्षमा कर देना। कान्हा को पुकारते हुए उसकी आत्मा प्रभु में समा गई।
भगवान को भाव से वश में किया जा सकता है, अतः अपना भाव विशाल बनाकर रखो, वह जरूर मिलेगा, यह सत्य है। भगवान के प्रति भाव की यह कथा आपको अगर पसंद आई हो तो कृपया कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखना मत भूलिएगा। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।